नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने
Redmi Mi3.
पर ऑडियो और वीडियो कॉल प्रॉब्लम फिक्स कैसे कर सकते हैं। यदि आपको ऑडियो और वीडियो कॉल दोनों में प्रॉब्लम है, ठीक है, तो कैसे आप इसको फिक्स कर सकते हैं, तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको उसी के रिलेटेड पे सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। यदि आपका ऑडियो कॉल वीडियो कॉल दोनों ही काम नहीं कर रहे, आपको क्या-क्या सॉल्यूशन करना चाहिए, ठीक है, क्या-क्या चीज़ें ध्यान पे रखना चाहिए, तो वो सब आज के इस वीडियो पर आपको पता चल जाएगा। ठीक है, तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक जरूर करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको करना क्या होगा, अगर आपको जो है यहाँ पर ऑडियो और वीडियो कॉल दोनों में प्रॉब्लम आ रहा है तो आप चेक कीजिए आपकी डिवाइस पर इंटरनेट पैक्स और ठीक है बैलेंस वगैरह है या नहीं है, तो वो सब आपको चेक करना होगा। जिस भी नंबर पर आप कॉल कर रहे हैं वो नंबर जो है वैलिड होना चाहिए, ठीक है। तो पहले आप वो सब देख लीजिए। यहाँ पर हो सकता है कि उसने आपको ब्लॉक कर दिया, उसके वजह से आपका कॉलिंग पे प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। तो एक नंबर को छोड़ के आप दूसरे नंबर को भी कॉल करके देख सकते हैं। तो सभी नंबर पे कॉल नहीं जा रहा है तब तो सॉल्यूशन की ज़रूरत है, ठीक है। तो सॉल्यूशन आपको करना क्या है, सबसे पहले तो दोस्तों सिम कार्ड को इजेक्ट कर लीजिए, ठीक है। सिम को बाहर में निकाल के आप मोबाइल को रिस्टार्ट करें और रिस्टार्ट होने के बाद सिम को अंदर पे डाल दीजिए। तो इससे कई बार आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाते हैं। तो इसको आप सबसे पहले ट्राई करके देखिए, सॉल्व होता है प्रॉब्लम, ठीक है, नहीं होते सेटिंग पर जाए। उसके बाद कनेक्शन एंड शेयरिंग को ओपन करते हुए आपको रीसेट वाईफाई मोबाइल नेटवर्क्स पर जाना है और रीसेट सेटिंग पर क्लिक करते हुए अपने फ़ोन के पासवर्ड को दे देना है और ओके करना है। इससे आपका नेटवर्क सेटिंग रीसेट हो जाएगा, नेटवर्क वगैरह रिफ्रेश हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको करना क्या है, नीचे में आपको जाना है app permission, I mean app पर आपको जाना है। उसके बाद मैनेज ऐप पर जाना है। यहाँ जाने के बाद आपको फ़ोन सर्विस को ओपन करना है, फोर्स स्टॉप करके ओके करना है और क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा करके ओके करना है। उसके बाद बैक करें। बैक करने के बाद दोस्तों कैमरा का ऑप्शन आपको सर्च करना है, क्योंकि दोस्तों वीडियो कॉलिंग पे कैमरा यूज़ होते हैं, तो उसको भी फोर्स स्टॉप करके ओके करना है और क्लियर डेटा करके इसका भी ओके कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ कैमरा का परमिशंस होगा तो उनको अलाउ कर दीजिए, ठीक है। तो अलाउ करने के बाद दोस्तों आपका जो इशू है वो फिक्स हो जाएगा। पूरा कैमरा परमिशन अलाउ कीजिए। उसके बाद डिवाइस को रिस्टार्ट करें। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों चेक कर लीजिएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। बाय एनी चांस आपको दोबारा से दिक्कत आते हैं तो मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करें, इससे प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। और आप चाहे तो दोस्तों यहाँ पर फैक्ट्री रीसेट के लिए भी जा सकते हैं, लेकिन मैं आपको वो चीज़ सजेस्ट करना नहीं चाहूँगा, क्योंकि दोस्तों काफ़ी सारे लोग जो है उसको करने के लिए एग्री नहीं होते। तो सॉफ्टवेयर अपडेट तक ठीक है, सॉफ्टवेयर अपडेट कर लीजिए, सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। यदि इसके रिलेटेड में आपको कोई भी इशू, कोई भी नया प्रॉब्लम आता है तो आप हमें comment सेक्शन पर बता सकते हैं कि ये प्रॉब्लम है, इस तरह का इशू है, ठीक है। डिटेल्स थोड़ा सा दीजिए ताकि हमें समझ में आ जाए। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतने। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.